देखें, करोडों में बिख रहा है ये साप, सचाई जानकर हैरान हो जाओगे आज एक बार फिर मैं कुछ अजब गजब तत्यों के साथ ये नई पोस्ट लेकर आया हूँ इस पोस्ट को आखिरी तक पढ़ते रहे दुनिया में ऐसे कई साप है जिनका व्यापार होता है साप शरीर के तापमान को कंट्रोल नहीं कर सकते है इनके शरीर का तापमान वातावरण के अनुसार बढ़ता घटता रहता है यह अपने शरीर के तापमान को बढ़ाने के लिए भोजन पर निर्भर नहीं है इसलिए अत्यंत कम भोजन मिलने पर भी यह जिवीत रहता है कुछ सापों को महीनों बाद बाद भोजन मिलता है इसके आलावा कुछ साप साल में भर में एक से दू बार बहुत सारा खाना खा लेते हैं और जिवीत रहते हैं ज्यादतर सांपों के सर्पों के जबड़े इनके सिर्थ से भी बड़े शिकार को निगन सकने के लिए अनुकुलित होते हैं आज हम एक ऐसे सांप के बारे में बताने डा रहे है जिसका व्यापार करोडों में होता है सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार हम बात कर रहे हैं रेड सेंद बुआ नामक प्रजाती के साप की जिसको दूसरी बार जब्त किया गया है जानकारी के अनुसार इन सांपों की कीमत अंतराश्ट्रिय बाजार में करोडों की होती है इस साप के बारे में तांत्रिकों का मानना है कि सीहस्थ के समयतांत्रिक क्रिया के लिए इंसामपों का सवड़ा होता है इस साप के बारे में लोगों का मानना है कि इस साप की चर्चा सारे विश्व में हो रही है हैरान कर देने वाली बात है कि बाजार में इस साप के लिए लोग 25 करोड देने के लिए तयार हो जाते है लोगों ने दावा किया है कि दुन्मूग वाले साप को धनका देवता कुबेर से रिष्टा होता है इसके अलावा चीन में पारपरिक दबाव में मर्दान की पावर बढ़ाने के काम आता है मानना है इस सापको खाने से एड्स जैसी बिमारी से मुक्ती मिल जाती